राइपूर के धरम संसद में गांधी पर विवादी किपड़ी करने वाले काली चरुन को 36 गर पुलीस ने मर्ध परदेश के खुजराओं से गिरफतार कर लिया है पुलीस की टीम ने MP और माराश्ट के उसके ठिकानों पर छापा मारी कर रही थी अब खुजराओं से उसे गरफतार किया गया है पुलीस की टीम ने खुजराओं से उसे सुबा चार बजे गरफतार किया है सीयम भुपेश भुगेल ने भी कहा कि गांधी जी को अपमान करने वाले लोगों को छोड़ा नहीं जाएगा इसके बाद से ही पुलिस की टीम लगातार छापे मारी कर रही थी बता दे कि कालीचरन महाराज ने राइपूर में आयोजी धरम संसत के दोरान के राश्क पीता के बारे में आपती जनब बाते कही थी इसके बाद वे राइपूर से फरार हो गया है परमोत दूबे की सिकायत पर राइपुर पुलीस ने उसके खिलाफ केस दर्ज किया था केस दर्ज होने के अगले दिन काली चरण महाराज ने एक नया वीडियो जारी किया था वीडियो में कहा था कि मैं F.I.R. से डरने वाला नहीं हूँ फासी पर भी चड़ा दिया जाए तो मैं अपनी बास से अड़ा रहूँगा काली चरण महाराज ने कहा था कि मैं गांधी से नफरत करता हूँ बता दे कि काली चरण महाराज का असली नाव अभीजी सारन है और वह मूल रूप से महाराष्ट के अकोला का रहने वाला है काली चरण ने अपने एक इंटर्वी में बताया था कि उसकी पड़ाई लिखाई करने में कोई दिल्चस्पी नहीं थी इस्कूल जाने से बसता था जब भी घरवाले जब अरजस्ती स्कूल भेशते तो बिमार होने का नाटक कर देता था काली चरण इंदर पोचने के बाद भायू जी माराज के आसरम में आने जाने लगा यही से धरम के परती उसका लगा बड़ा और वही से दिक्सा लेने के बाद वहाभी जी सारं से काली चरं माराज बन गया बतादे कि काली चरं ने चुनाव भी लड़ा है 2017 में हुए अकॉला नगर निकाश चनाव में काली चरन लड़ा मगर हार गया काली चरन के पिता धनंजे सारंग मैंडी का सोग चलाते हैं ब्योरो रिपोर्ट बहुजा नल्चल अगर आप चाहते हैं गरीब हर बंचीत इंसान के वाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दोबार ना बोलें देखते हैं बहुजा नल्चल नियुजा